हेलो फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं customer feedback क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से customer feedback इंपॉर्टेंट होता है। इससे पहले हम एक छोटा सा इंट्रो देखते हैं। जैसे हम काफ़ी फ्रेंड्स, सारे फ्रेंड्स मिलते हैं, कभी भी मिलते हैं, चाहे वीकली डेली, तो कुछ फ्रेंड्स हमें बोलते हैं यार आज आपका लुक अच्छा नहीं लग रहा या फिर आपके बिहेवियर में कुछ चेंजेस हैं। यही feedback होता है और इसी पे का हम वर्कआउट करके फिर अपना लुक अच्छा करते हैं या फिर शेविंग करवाते हैं या कपड़े अच्छे पहनने लगते हैं या फिर हमारे जो बिहेवियर में जो चेंज आ गया है उसमें improvement करते हैं, तो यही feedback होता है। अब इस हम इसको इंडस्ट्रियल भाषा में बात करें, इंडस्ट्रियल लैंग्वेज में बात करें, तो जो customer होता है उसका feedback भी हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट होता है, उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसी feedback के बिहाफ पे हम आगे जाके अपने प्रोडक्ट में improvement करते हैं, फिर उससे प्रॉफिट गेन करते हैं और नए कस्टमर्स को अट्रैक्ट करते हैं। इससे काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो चलिए समझते हैं customer benefit sorry customer feedback क्यों इंपॉर्टेंट होता है, वो सब सब चीज़ों पे बात करते हैं। सबसे पहला है it points out aspect of the product that need improvement. Means product में कहाँ improvement की ज़रूरत है, ये customer feedback से हमको पता चलता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम समझते हैं, है ना, जैसे हमारा कोई एक्स वाई, जैसे हमारी कोई जीन्स की मैन्युफैक्चरिंग है, अब हमको इसके जीन्स का मैन्युफैक्चरिंग जो हमारी प्लांट है उसका feedback कहाँ से मिलेगा? जो जीन्स का यूज़र है, जो एंड यूज़र है, जैसे हम लोग या कोई भी जो भी जीन्स पहनता है, तो वो वो हमारे लिए customer है जीन्स मैन्युफैक्चर के लिए, और वही तो feedback देगा कि इसमें ये प्रॉब्लम है या फिर इसके बटन में प्रॉब्लम है या जिप में प्रॉब्लम है या फिर साइज़ में प्रॉब्लम आ रहा है या फिर जो इसमें कॉटन यूज़ किया गया है वो जल्दी फैड होता है, सॉरी कलर फैड हो जाता है या जल्दी फट जाता है। तो यही feedback, इससे हम अपने प्रोडक्ट में improvement कर सकते हैं। जैसे customer की कोई कंप्लेंट आ रही है तो उस कंप्लेंट या उस feedback के ब्याह में हम अपने प्रोडक्ट में improvement कर सकते हैं। एक बेनिफिट ये है। इसके बाद नेक्स्ट बेनिफिट है listening to customer feedback helps to build the loyalty of the product value, sorry brand value. Means customer के feedback को सुन के उसमें हम improvement करके हम अपने प्रोडक्ट की brand value बढ़ा सकते हैं। जैसे कि कोई भी डेनिम समझ लीजिए, जीन्स में ही अगर हम बात करें तो डेनिम समझ लीजिए, है ना, या फिर टॉमी हिलफिगर समझ लीजिए, ये brand value ये कैसे बने? क्योंकि इन्होंने customer के feedback को सुना, फिर उस पर वर्कआउट किया, फिर उसमें improvement करके अपने ब्रांड की वैल्यू उसको बढ़ाया और इंक्रीज़ करते गए और customer के लिए ये लॉयल हो गए, है ना, कि भाई customer जैसा कहता है, जो उनका feedback आता है उस पर वर्कआउट करते हैं। तो इसके लिए जो उनके customer भी हैं फिर वो भी इन्हीं के प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट बेनिफिट देखते हैं, customer feedback helps to acquire new customer, है ना। जैसे कि अब जैसे जीन्स के एग्जांपल को हम कंटिन्यू करते हैं, जैसे कि मैं डेनिम की जीन्स पहनता हूँ, है ना, तो अब क्या होगा कि जो मैं अपने जब मैं अपने feedback अपने मैन्युफैक्चर को दूंगा तो फिर मैं जब हमारे feedback पे वर्कआउट होगा और वो चीज़ मुझे नेक्स्ट लॉट में अच्छी दिखेगी, तो फिर मैं दूसरे अपने जो फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, उनको भी ये चीज़ शेयर करूंगा कि भाई वो डेनिम की जीन्स बहुत अच्छी होती है, या डेनिम की शर्ट अच्छी होती है, या टॉमी हिलफिगर की होती है। तो एक्स वाई जेड हम अपने अपने जो मैन्युफैक्चरर है उसको शेयर करते हैं, भाई ये वाला मैन्युफैक्चर है, या फिर कोई एक्स वाई जेड टॉय का समझ लीजिए, कोई भी टॉय अगर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो हम उसका कहेंगे यार उसका प्रोडक्ट बहुत अच्छा होता है, या फिर किसी शॉपिंग मॉल से या फिर किसी आउटलेट से हम सामान खरीदते हैं, किसी किराना शॉप से खरीदते हैं, प्रोविजनल स्टोर से, तो हम कहेंगे यार उसका शॉप मटेरियल बहुत अच्छा होता है, उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है, प्राइस भी अच्छा होता है, वो अच्छे से रेट में देता है। तो इससे हम न्यू customer को अट्रैक्ट कर सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं। Negative customer feedback मीन्स कभी भी जो customer का feedback अगर नेगेटिव आ रहा है तो उसको हमको रॉन्ग नहीं लेना है, नेगेटिवली नहीं लेना, उसको पॉजिटिव वे में देखना है और उस negative feedback को पॉजिटिव कैसे कन्वर्ट करना है उस पर वर्कआउट करना होता है, जिससे में कि हम प्रोडक्ट में improvement कर सकते हैं। हो सकता है कि हमारी सेल्स टीम अच्छी नहीं हो, उनका बिहेवियर अच्छा नहीं हो, उसको improvement कर सकते हैं, या फिर हमारी डिलीवरी ऑन टाइम ना हो रही हो, है ना, कहीं पर ट्रांजिशन में डिले हो रहा है, कहीं भी डिले हो रहा है, हम उसको improvement करके नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट कर सकते हैं और हमारे बिजनेस के लिए फेवरेबल कर सकते हैं। Customer retention, customer retention means customer को होल्ड करना, मीन्स customer हमारा ही प्रोडक्ट कंटिन्यूसली यूज़ करे, इसके लिए उसके feedback को सुनना, उसके feedback पर काम करना और फिर उसको इम्प्रूव्ड प्रोडक्ट सप्लाई करना और फिर उनसे फॉलो अप भी करना कि सर ये आपका feedback था और हमने इस पर वर्कआउट किया है, अब आपका क्या feedback है, अगर अच्छा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर वो कहेंगे नहीं इसमें और improvement की ज़रूरत है, हम उसको और इम्प्रूव करके इसमें customer को रिटेंशन कर सकते हैं, मीन्स उसी customer को कंटिन्यूसली सप्लाई दे सकते हैं, होल्ड किया जा सकता है। Customer satisfaction, customer के feedback को सुनने से customer सेटिस्फाई होता है, सुनना ही नहीं उस पर वर्कआउट करने से, उसको अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट सप्लाई करने से customer सेटिस्फाइड रहते हैं और लॉन्ग रन में हमको बिजनेस देते हैं और न्यू कस्टमर्स भी उनके साथ में जुड़ते चले जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है नेक्स्ट टाइम से आप customer feedback को सुनेंगे, उसमें improvement करेंगे और न्यू कस्टमर्स को अट्रैक्ट करके अपने कंपनी, अपने बिजनेस को भी ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई चेन पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और किसी नए टॉपिक पे आपको वीडियो जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you friends, thanks for watching.